Serial Yeh hai Mohabbatein में शुरू हो गया है Ishita को मनाने का सिलसिला। भाई ये तो आपको U Me Aur TV पहले ही बता चुका है कि मिसेस भल्ला हर कीमत पर घर लाना चाहती हैं अपना होने वाला पड़पोता, जो कि उनके पोते आदि की आखिरी निशानी है। लेकिन Ishita रोशनी को भल्ला हाउस भेजने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। इसीलिए Ishita को मनाने का मोर्चा संभाला है रावण कुमार raman bhalla ने। रमन ने Ishita को रेस्टोरेंट में मिलने बुलाया है। अब रमन और Ishita जहां एक साथ एक ही छत के नीचे मौजूद हो, वहां हंगामा ना हो ऐसा कैसे हो सकता है। देखिए, सबसे पहले तो वहां चली गई लाइट और फिर अंधेरे में एक कॉकरोच ने कर दिया Ishita की नाक में दम।
जनरेटर चालू कर, मैडम को डर लग रहा है। देखो क्या हुआ? अरे क्या है? तो मैं मारूंगा तो तू बोलेगी कोई निर्दयी मार दिया, मैं क्या करूँ?
रमन के बाद पूरा भल्ला परिवार भी आ जाता है Ishita और रोशनी को मनाने। खास बात यह है कि इस बार आलिया भी यहाँ आई है ताकि Ishita को यकीन हो जाए कि पूरे परिवार ने रोशनी के लिए अपनी सोच बदल दी है और सबकी नाराजगी भी उन दोनों के लिए कम हो गई है। चलिए चलते हैं आलिया के पास और जानते हैं कि इस फैमिली लंच की वजह क्या है।
कुछ नहीं, अभी यहाँ पे आए हैं तो जो हमारी इशिमा है, मेरी अम्मा है, उनको मनाने की कोशिश की जा रही है कि वो रोशनी को हमारे घर भेज दें। सो बस थोड़ा बटरिंग कर रहे हैं और मैंने ये सोच रखा है कि मैं भी पिघल जाती हूँ, पिघल गई हूँ और मैं भी तैयार हूँ कि रोशनी इस घर में वापस आ जाए, अच्छे से बेबी हो, हेल्दी बेबी हो, और जिसमें सबकी खुशी है उसमें मेरी खुशी है।
वैसे आलिया, इस फैमिली लंच डेट में आपने शामिल होकर सबको सरप्राइज कर दिया। कहीं ऐसा तो नहीं कि रोशनी को देख आपका दिल भी पिघल गया है और आपने उन्हें माफ कर दिया है?
हाँ, इंसान कितना भी स्ट्रांग बनने की कोशिश करे, लेकिन कभी कहीं ना कहीं जब वो सामने दिखती है वो चीज़, तो वो थोड़ा पिघल जाता है। <laughs>
तो show में आगे और कौन कौन से ट्विस्ट देखने को मिलेंगे?
ट्विस्ट एंड टर्न्स तो अभी बहुत ही ज़्यादा आने वाले हैं, तो वो तो आपको बाद में ही पता चलेगा। <laughs>
खैर, Ishita को लंच पर मनाने की कोशिश नाकामयाब हो जाती है, जिसके बाद Ishita के लिए प्लान किया गया एक ग्रैंड सरप्राइज।
देखिए कैसे पूरे परिवार ने ये खास फ्लैश मॉब डांस प्रिपेयर किया है। क्या रूही, क्या पीहू, क्या रमन और क्या मिस्टर एंड मिसेस भल्ला, हर कोई Ishita के सामने दिखा रहा है अपने नच की झलक और कर रहा है Ishita को मनाने की कोशिश, ताकि Ishita रोशनी के बच्चे को Bhalla's का नाम देने के लिए तैयार हो जाए। Ishita को देखकर तो ऐसा लग रहा है कि Bhalla's की ये कोशिश कामयाब भी हो गई है। आइए चलते हैं Ishita के पास और जानते हैं कि कैसा लगा उन्हें ये surprise।
It was very cute of them. किसी को पटाना हो तो थोड़ा नाच गा दो सामने, तो सामने वाला वैसे ही थोड़ा खुश हो जाता है। पर यहाँ तो ये पूरा का पूरा फ्लैश मॉब वाला सीन था, which was really really sweet. Bhalla's ने ये फ्लैश मॉब सरप्राइज प्लान किया था Ishita के लिए, ताकि Ishita को भरोसा हो कि वो सिर्फ बेबी में नहीं बट रोशनी में भी इंटरेस्टेड है। And it is a very very cute way of expressing themselves. <laughs>
Ishita, जिन Bhalla's ने 8 महीने तक रोशनी से रिश्ता नहीं रखा, आज अचानक उन्हें रोशनी और उसके बच्चे पर प्यार आ रहा है। कहीं ना कहीं ये गलत तो है।
गलती इतनी बड़ी थी कि 8 महीने तक उस बेबी के बारे में पूछा भी नहीं गया है। 8 महीने तक रोशनी की कोई खैर खबर नहीं ली गई है और जाहिर सी बात है कई बातों में Ishita और रोशनी को दोषी करार दिया है। लेकिन आज जब ज़रूरत है तो ऑब्वियसली Ishita समझती है कि ज़रूरत है, इसलिए सब लोग आ गए हैं, वरना कोई पूछता नहीं है। तो इसीलिए Ishita को पटाने के लिए इन लोगों को कुछ बहुत बड़ा प्लान करना पड़ा।
वैसे Ishita, अपने मतलब के लिए मिसेस भल्ला रोशनी को अपनाने के लिए बेताब हैं। ये तो रोशनी और आपके साथ धोखा हुआ ना।
दरअसल वो धोखा नहीं दे रहे हैं, उनके मन में ये नहीं है कि हम Ishita को धोखा देंगे, फरेब करेंगे, नथिंग लाइक that. उनका फोकस बेबी पे है क्योंकि उन्हें अपना वंश आगे बढ़ाना है। एंड कहते हैं ना कि नगद से ज़्यादा सूद प्यारा होता है, तो ये उनका सूद है, उनका होने वाला पोता या पोती है। सो उनको पूरा जो उनका प्यार है फिलहाल उस बेबी की तरफ उमड़ रहा है, बट एक्चुअली देखा जाए तो उनका कोई इमोशनल कनेक्ट नहीं है उस बेबी की मम्मा के साथ। तो and obviously she was not married with Aadi, so उन लोग को कुछ लेना देना नहीं है उससे, तो वो लोग उस फीलिंग को हाइड नहीं कर पा रहे। एंड Ishita जानती है कि सिर्फ बच्चे से मतलब है।
Ishita, हमने देखा कि रेस्टोरेंट में आपकी और रमन की मीटिंग में कॉकरोच ने भी हंगामा कर दिया था। ये कॉकरोच कहाँ से आया?
वो ऐसे बहुत सारे कॉकरोच जैसी सिचुएशंस आती रहती है Ishita और रमन के बीच में, जब वो दोनों साथ में होते हैं, पूरी कायनात इन्हें लड़ाने के लिए जुटी रहती है। <laughs>
वेल, Ishita की बातों से तो ये लग रहा है कि Ishita का दिल रोशनी की खुशी की खातिर एक बार फिर पिघल गया है। लेकिन तब क्या होगा जब उन्हें ये पता चलेगा कि भल्ला परिवार का सारा प्यार और मोह बस रोशनी के बच्चे से है और रोशनी से उनका कोई सरोकार नहीं है। भाई, हमारी खुददार ईशी माँ को जब ये सब पता चलेगा तो जरूर show में होगा भयंकर ड्रामा, जिसकी अपडेट भी U Me Aur TV आपको देता रहेगा। मुंबई से अक्सा अकबानी सिद्दीकी की रिपोर्ट, E24।